पहले आदमी और औरत आदम और हव्वा एक सुन्दर बाग में रहते थे तो परमेश्वर ने उनकी लिए बनाया था पर शैतान एक धूर्थ सांप की तरह आया और आदम और हव्वा की परिक्षा ली क्या परमेश्वर ने तुमको सही में कहा इन पेड़ों की वालों को मत खाओ सांप ने हाफवा से पूझा कि वलमेश्वाले पेर से हव्वा ने जवाब दिया अगर हम इससे मल खाएं तो हम मर जाएंगे तुम नहीं मरोगे सांप ने कहा यहां पर एक कारण है कि क्यों परमेश्वर नहीं चाते कि तुम इस पेर से खाओ अगर तुम खाओगे तो तुम उसके जैसे बन जाओगे जो वो जानता है तुम भी जानोगे हवव नने भल खा लिया उसने कुछ आदम को भी दिया जो उसके साथ monuments था उसने भी इसे खाया और एकदम से उन्होंने वो जाना जो उन्होंने पहले कभी नहीं जाना था एक बात जो वो जानते थे वो यह कि वो नंगे थे उन्होंने अपने आपको ढपने के लिए पत्तों को जोड़ जोड़ कर सिल लिया उन्होंने पहले कभी भी डर और शर्म को महसूस नहीं किया था इसलिए वो जानते थे कि कुछ खलत हुआ है आदम, हवा, बरमिर्वर ने आवास दी हम छिप रहे हैं, आदम ने कहा, हम नंगे हैं इसलिए ये जानते हो, क्योंकि तुमने उस पीर से खा लिया है परमिर्वर ने गहीरी सास लिए तब आदम ने हवा को दोश दिया और हवा ने साम को दोश दिया परमिर्वर ने कहा, साम, तू पेट के बल चलेगा परमिर्वर ने आदम और हवा के लिए कपड़े बनाए और उन्हें बाग से बाहर भेज दिया उसने एक च्वाला में तलवार के साथ एक स्वर्ग दूद को वहां पर रखा ताकि वो वापस ना आ सके छो फो फबता हुआते हैं जस वो बाकि लिए को पर में खा रखादा था लगवाला आ सके बाहर दाए हैं झाल वो था हुआते हैं झाल झाल